आप सभी की उपस्थिति के लिए हम आपको दिल से धन्यवाद देते हैं और बताना चाहते हैं कि आज की मीटिंग में हम डिस्कस करेंगे Flipkart पर सेल बढ़ाने के तरीकों के बारे में। क्या आपने ई कॉमर्स की दुनिया में पहला कदम बढ़ा लिया है? आप Flipkart में विक्रेता के रूप में दर्ज हो चुके हैं? आपने अपने व्यवसाय में बहुत उतार चढ़ाव देखे होंगे, लेकिन ऑनलाइन व्यवसाय में अपार संभावनाएँ हैं। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि Flipkart पर अपनी बिक्री कैसे बढ़ाएँ, तो यहाँ हम आपके लिए 10 टिप्स दे रहे हैं। एक, प्रोडक्ट्स के विज्ञापन। बिक्री में बढ़ोतरी के लिए आपको अपने प्रोडक्ट्स की ओर ज्यादा ट्रैफिक को आकर्षित करना होगा। आपके प्रोडक्ट पर जितना ज्यादा क्लिक किया जाएगा, उसके बिकने की संभावना उतनी ही बढ़ेगी। Flipkart पर अपने प्रोडक्ट्स के लिए अधिक क्लिक पाने का सबसे आसान उपाय ये है कि प्रोडक्ट्स का विज्ञापन किया जाए। दो, स्पाइक सेल्स में भाग लें। स्पाइक सेल्स एक शॉपिंग इवेंट है जो समय समय पर Flipkart ऑर्गेनाइज करता है। इसके जरिए आपको अपना व्यवसाय बढ़ाने के बहुत से अवसर मिलेंगे। स्पाइक सेल्स के दौरान Flipkart लगभग सभी श्रेणियों यानी कैटेगरी में ग्राहकों को आकर्षक ऑफर देते हैं। तीन, अच्छी पैकेजिंग। आपका प्रोडक्ट जब ग्राहकों तक पहुंचाया जाता है तो यह उन्हें कैसा दिखता है और कैसा महसूस होता है, इस बात का ग्राहकों पर बहुत प्रभाव पड़ता है। अच्छी पैकेजिंग सामग्री से प्रोडक्ट्स की पैकिंग करने पर परिवहन के दौरान प्रोडक्ट्स को नुकसान पहुंचने की संभावना घटती है। चार, अच्छा कैटलॉग बनाना। आपका कैटलॉग ई कॉमर्स Website पर आपके प्रोडक्ट्स को दर्शाता है और ग्राहकों को प्रभावित करने में बड़ी भूमिका निभाता है। आपके प्रोडक्ट्स की संक्षिप्त जानकारी देने वाला अच्छी तरह बनाया गया कैटलॉग आपके प्रोडक्ट देखने वाले लोगों को इसे खरीदने के लिए प्रेरित करने हेतु बहुत महत्वपूर्ण है। पांच, नियमों का सख्ती से पालन करें। Flipkart की बिक्री पर नीतियां और व्यावसायिक गतिविधियां आप जैसे Flipkart विक्रेताओं पर ग्राहकों का भरोसा बढ़ाने के लिए तैयार की गई हैं। अगर आप उनको अच्छे से पालन करते हैं तो आप Flipkart के बहुत से ग्राहकों का दिल जीत सकेंगे। छह, अपने सामान का भंडार रखें। इन्वेंटरी रिटेल व्यवसाय का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है और ई कॉमर्स भी इससे अलग नहीं है।
आपके पास अपने सामान का पर्याप्त भंडार होना चाहिए ताकि आप ऑर्डर जल्दी पूरा कर सकें और ज़्यादा व्यवसाय कर सकें। भंडार रखने से आप किसी भी समय किसी शॉपिंग फेस्टिवल के लिए तैयार रह सकेंगे। सात, समय पर डिलीवरी। अगर आप अपनी बिक्री बढ़ाना चाहते हैं तो आपको हमेशा अपने ग्राहक की उम्मीदों पर खरा उतरना पड़ेगा, चाहे यह आपके प्रोडक्ट की गुणवत्ता का मामला हो या इसकी डिलीवरी में लगे समय का मामला। आठ, चित्र। डिजिटल प्लेटफॉर्म पर ग्राहक प्रोडक्ट के चित्र को ही देख सकते हैं और इसे वास्तविक प्रोडक्ट की तरह महसूस कर सकते हैं, जिससे ऑनलाइन शॉपिंग में चित्र की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है। आपके प्रोडक्ट का चित्र हाई रेजोल्यूशन वाला होना चाहिए और इसमें हर महत्वपूर्ण पहलू नजर आना चाहिए। जो अच्छा दिखता है वह ज्यादा बिकता है, इसलिए ध्यान रखें कि प्रोडक्ट का फोटो अच्छी तरह लिया गया हो, जिससे इसमें ग्राहकों की दिलचस्पी बढ़े। नौ, Flipkart एडवांटेज सेलर बने। Flipkart एडवांटेज सर्विस के कई लाभ हैं। इस सेवा के माध्यम से आप Flipkart के सबसे अच्छे आपूर्ति केंद्रों की सेवा प्राप्त कर सकते हैं। आपको बस इतना करना है कि आप अपने उत्पाद Flipkart के पास जमा कर दें और आपके उत्पाद की पैकिंग करने से लेकर बदलने का अनुरोध पूरा करने तक बाकी सब कुछ Flipkart खुद कर लेंगे। दस, ग्राहकों की खुशी को प्राथमिकता देना। Flipkart पर अपनी बिक्री बढ़ाने के लिए और एक सफल विक्रेता बनने के लिए आपको हमेशा अपने ग्राहकों को खुश रखने की कोशिश करनी चाहिए। अपने ग्राहकों को सबसे अच्छी सेवा देने की पूरी कोशिश करनी चाहिए। एक विक्रेता होने के नाते अपने ग्राहकों की चिंताओं को समझने तथा उनका जल्दी समाधान करने के लिए आपको कभी-कभी अपने आप को उनकी जगह रखकर देखना चाहिए। उनकी प्रतिक्रिया का उत्तर देने और उन्हें बेहतर सेवा देने का प्रयास करने से उन्हें ज्यादा प्रसन्नता मिलेगी। Flipkart पर बिक्री बढ़ाने की कोशिश करते समय आपको न केवल प्रोडक्ट और सेवाओं की गुणवत्ता का ध्यान रखना चाहिए, बल्कि अपने प्रोडक्ट की ओर ट्रैफिक बढ़ाने में भी थोड़ा निवेश करना चाहिए। स्पाइक सेल्स में भाग लेना और विज्ञापन दिखाना लंबे समय तक लाभ पाने के लिए ज़रूरी निवेश हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आज डिस्कशन में आपने बहुत कुछ सीखा है। जल्दी मिलते हैं फिर एक नए डिस्कशन के साथ। धन्यवाद।